गोटा देज जुरे चोल छे एक्टाई को था भारोत पाकेर मोद्य जाजा होच्छे ताते नाकी मोधी शरकार एवं भाजपा शरकार और थेद बीजीपी शरकार नाकी शुबीदा पेचे ये स्वाल उट रहा है जिसका हर कोने में पोलिटिकल है सोशल है सोशल मीडिया में है ये जो हुआ है इंदो पाक जो रिलेशन शिप का बारू में आभी जोक हुआ है इसमें बहुत ज़्यदा फाइदा आपको है ये फाइदा और नुकसान जब देश सामने खड़ो तो उसक की चिंता नहीं है देश का फाइदा होना चाहिए देश का नुकसान नहीं होना चाहिए देश का मान सम्मान बढ़ना चाहिए हमारे सेना का सविमान बढ़ना चाहिए उनके मान सम्मान में ठेस नहीं हम सिर्फ राजिनीती करने के लिए अपनी कुरसी की चिंता करने के ये बताया है कि पाकिस्तान की हरकत क्या है और हमने क्या किया विट प्रूफ फ्रगष लीदी येशीन काइख विट पाराशूटे कि पाराशूट से विट विट ये विट राठी काइखाबी happens । Pakistan later in the evening changed its statement to say that one Indian pilot was in their custody. Therefore, it was only by late evening that Pakistan accepted the fact. Secondly, Pakistan claimed that they intentionally dropped weapons in open space where there was no human presence or military posts. The fact is that Pakistan Air Force aircraft targeted military installations. In response to the counter-terrorist strike by the Indian Air Force, Pakistan Army first resorted to unprovoked ceasefire violations, as you are aware, in Sundarbani, Bimbargali, Naushaira and Krishna Gati sectors on 26th February, with effect from 5 o'clock in the evening and again during the night. This was responded to by the Indian Army in a befitting and appropriate manner. As my Air Force counterpart has elaborated, on 27th February 2019, the Pakistan Air Force attempted to target our military establishments in JNK. Specifically, they targeted a brigade headquarter, a battalion headquarter, our defenses and a logistic installation. The Indian Navy is deployed in a high state of readiness and remains poised in all three dimensions, on surface, undersea and in air, to deter, prevent and defeat any misadventure by Pakistan in the maritime domain. I can assure you of a resolute, swift and strong response by the Navy when needed. We stand as one with the Army and Air Force to ensure the safety and security of our nation and our citizens. After that, the prior relationship in this culture, Mr. Minister Ng, should remain a professional proof. His proofs are to demand the law. He should feel a professional and it's your job. That's why we're calling our bolaway here. We have a strong proofs of ouros. कि निंदा करता हूँ और हम हमारे लिए देश पहले दलबाद में कहले देश है उसके बाद दल बिंगल में क्या होगा आपको जो चीन्डिडिट होगा आपको मिल रहे है बहुत बहुत अच्छ अच्छ चीन्डिडड़ आ रहे हैं और आप देखेंगे बहुत सारे लोग T.M चोड़के भी आना चाहते हैं ऐसा कोई है एम पी टीम सी छोड़के आ रहा है बहुत हम बताएंगे आने वाले समय में आने वाले सब कब होगा जब इलेक्शन डीक्लियर हो जाएगा उनका बात हाँ दरसल बहुत सारे टीम सी के ऐसे लोग हैं जो आना चाहते हैं पर सरकार की की अराज़क्ता की कारण्डर लगता जुटे केस लगा देते हैं मुकूलदा जैसे वच्णी के ओपर जुटे मुगद में लगा दिए उ Чтобы बड़िने कारिकरता आ лег war उसको के उसके साथ क्या गरेंगे तो बहुत बड़ी संख्यामें लोग टीम सी से नाराज होके हमारे आज तो एक नोजगान में मुझे फोन किया कि मैं TMC का कारे करता हूँ पर ममता जी के इस बयान से बहुत खफा हूँ जो उनोंने बयान दिया है कि हमें प्रूफ चाहिए ये तो इम्रान खान का बयान है उस बयान को ममता जी समर्थन करेगी तो इसी पार्टी मेली रहना चाह जी आज़े उनों बहुता परेचे अन्रों जागे बहुता मीच है एमों मानुष मारा जाए के ओब लचे एक जोर मारा जाए तो शुट्त प्रखी एटा तो लोकी जानती पार। अमरा एब करे टोटाल आमला गोले करी अमरा फोर्षेशाचे एट अचे एटो फोर्षेश जाना उज Het टोट की उँरो कुरो जितुनने उभॉर म्रा जुट्व चाहिएक पिजए पी यह मिलुक में ९ह स्टेट मेंaina भीजईपी यूनाइटेर है मुकूलदा है अवी शुमिक वहत चरिया है तो इसका अंदर लुझी है हैं एकदम unity हम लोग सार बीटे इस साथ मेकल्णा है अभी है अभिगों मैसिसा अघर्णु चिनाव प्रबन्धन कमेटिया है मैं वहाभ है enorme हमारे मोकुल्भा इसाथ मेस्ती सबके बहाशनिए तो भाष्यों पुरुभख इस प्रदेश में आधिया मेन प्लांट कीद'm कि हमारी गुडवाजी है थूरा बाता यह एक बात ममताजी इतना पॉपुलर है यह पे चुनहुता भी लोकसवा को हो रहा है अगर 2021 में तो यहां पे विधान सवा भी है ऐसा कोई फेस है आपका पास जिस फेस ममताजी इतना पॉपुलर है उनका बिरुद में खारा हो सकता ह ड्यादे और पॉपुलर है पॉपुलर है यदि पॉपुलर है तो स्वस्ती तरीके से चुनअट निकरात है यह पंचात की चुनाओं में क्यों पोलिंग बुद पर कबज रुदा कियो उहां पर फोर्स डिप्लाइट करें अलग-अलग जगे पे और पोलिंग बूत नहीं गाउं में भी आप फोर्स को डिप्लाइट करें जिसके गाउं में ही आतंग फैला कर लोगों को बुड डाने देते हैं तो हम चुनाव योग से पिक्षा करेंगे कि निश्पक चुनाव कराने के लिए ज्यादा फैस में चुनाव कराएं और ज्यादा से ज्यादा फोर्स यहां पर लगाएं यह 42 सीट का अंदर कुन सीट आपका फैवरिट है जिस सीट में आप बूल सकते हैं आप लोग है उहां पर हम तो बयाली सीट पर बरोबर लड़ेंगे और हमारे अध्यक जी ने कहा कि हम बाई सीट जीतेंगे पर मुझे विश्वास है कि हम 35 का असपा से जीतेंगे बैरकपूर में अभी तो जो है दिनेज श्दा है दिनेज जी तो बहुत वोग बिनिस्टर भी था तो ओस सीट नोचोबिश परमोटना में वह सीट का बारे में तो बहुत चठ्चा हो रहा है देखे हम आपसे कहे रहे हैं एक एक सीट के बार में बैरकपुर समय और तारिक नोट कर लीजिए मैं कह रहा हूँ भारती जंतापटिक उम्मीदवार ही जीतेगा मैं इस्टाम पर लिख के देता हूँ बाबुल सुप्रिय इस टाइम असान सोल में जीत सकता है पाबुल सुप्रिय हमारे पास वो इस्टार ही कहीं पर से भी जी सकता है असन सोल के हम कहीं से भी कड़ा करेंगे जीतेंगे बहुत अच्छा काम किया उन्होंने वहाँ पर चुनाओं का बात ऐसा भी तो हो सकता है इंडिय जो था वो इंडियो आपके चाहिए इसलिए ऐसा भी तो खुछ सकता है त्रिनुमूल का समर्थन आपको चाहिए बिलकुल नहीं हमें टीम से क्या आसुक्त है नहीं पड़ेगी और जिस प्रकार इस बार हमें भारती जन्ता पार्डी को पूरा बहुमत था उसके बाद भी हमने एंडिय के साथ ही को सबको साथ में रखकर औ और उनको मंत्री भी बनाया हमें आने वाले चुनाव में फिर भारती जन्ता पाड़े का सबस्ट बहुमत होगा पर हमारे इंडिय के साथ ही हमारे साथ रही हम उनको साथ में रहें लेखिए बेंगौल में एक ऐसा बात उट रहा है शामा प्रोशाद मुखपात है जिसको ह बेंगौली, हार इंडियान को उनका उपर बहुत बहुत है सब्सक्राइब लोग हो और शामा प्रसाद को उनका जो जाएगा है वो नहीं मिल रहा है। डॉक्तर शामा प्रसाद मुकरजी तो हमारे हर कारिकर्म के सबसे पहले अराद्य दिवता होता है। पूरे देश के अंदर, जहां भारती जन्दापार्टी का कारेकर्णा होगा हूं, दॉक्टर शामा प्रसाद मुकर जी और पंडेदियन जालोपादिया के फोटो लगते ही हैं, और इसलिए वो तो हमारे दिल में बसे हुए, हर भारती जन्दापार्टी के कारेकर्टा की दि तो वो तो हमारे प्रेड़ा और शद्धा के इंद्र हैं, मैं नेक इराजे से वादा करता हूं कि पस्चिम मंगाल एक बार भारतिय जन्दापार्टी को स्विकार कर ले, डॉक्टर शामा प्रसाद मुखर जी को याद करके स्विकार कर ले, पस्चिम मंगाल के नौजवान कोईलाज जी एक बात बाताईए, ये बेंगल तो बेंगल का जो अदमी है, तो 34 years left rule में था, communist rule में था, अब क्या सोच रहे है, बेंगल leftist है, ओरिजिनरी leftist है, इसलिए आपको इतना तकलिफ हो रहा है BJP को यहाँ पर, ने कोई तकलिफ ने, BJP का काम बहुत आसान हो गया, देखें, बंगाल के लोग बहुत भावनात्मक है, बंगाल के संस्कार और संस्कृति को लेकर बड़ी चिंता रहती है, निश्यत रूप से, CPM ने, व्यक्ति के नीजी जीवन और नीजी धर में कभी हस्यप करने के कोशिश नहीं थी, पर ममता जी ने, तुष्टी करण के राजनीती के कारण, कहीं पर सुरसती पूजा हो रही है, तो वहाँ पर उनके विरोद करने वाले उनके सबोटर में इकले, कभी महरम आ जाती है, तो कह देती की दुर्गा माता का अब सर्जन नहीं होगा, इससे बनी शर्म की बात नहीं हो सकती कोई, बंगाल में बोट की राजनीती के कारण, व्यक्तिगत, लोगों के जीवन में आप हस्तचेप करें, दुर्गा पूजा बंगाल की पहचान है, महरम बंगाल की पहचान नहीं है, दुर्गा पूजा दुनिया के अंदर कहीं भी मना ही जाती है, कोई भी मना रहे हैं, अच्छा आप बंगाल के है क्या दुर्गा पूजा मनाते हैं मुहर्म वाले से कहीं पर भी मना है दुनिया के अंदर कोई नहीं कहा रहा है आप बंगाल के दुर्गा पूजा बंगाल की पहचान है और बंगला के अंदर यदि दुर्गा पूजा कोई रोके कोई रोके कोई रोके कोई रोके कोई सिर्फ इस बात को लेकर घुसा है सरकार्ण की तुष्टीकरण की नितिक कार. लिखी बेंगल-पे जो इंटेलेक्च्छुएल है वो आपका साथ है? बहुत है, बहुत साइंटिस्ट है, बहुत प्रोफेसर है, कम से कम हमारे 42 जो लोगसभा सीट उसमें से 20-25 पे तो प्रोफेसर होगी टिकेट माँग रहा है इंडिवर्शेटी में, बड़े-बड़े प्रोफेसर होगी टिकेट माँग रहा है, तो हमार साथ बहुत लोग है होगा कि अब ELA सीट में कोन प्रार्थी रहेगा कोई ऐसा कोई है, हम लोग सुन रहे हैं, सेंट्रल लिडर्शिप कोई यहां पर आ सकता है, ऐसा हो सकता है अभी तो कोई इस बारे में सोचा नहीं है, हम बंगाल को ही जो इस्थानी लोग उनको प्रात्मिता देंगे अब confident है बंगल का बारे में हंडेट परसेंट मैं स्टाम पे लिख देता हूँ कि राष्टिय द्रीची ने 22 सीट बोली है, मैं 35 सीट बोल रहा हूँ, इसके आसपास ही हमारी सीट आईगी और आने वाले विधान सबाद चुनाओं में हम भारती इंदापाड़ी की सरकार बनाएंगे वो लोग चार वर्स पहले तक एक दूसरी का चहरा देखना पसंद नहीं करते थे जो चीख चीख कर एक दूसरे को जेल भेजने का एलान करते थे वो ही गले लग रहे थे काले कार नामों की चीट फंड से लेकर के रक्षा सोदों में दोखा गड़ी करने वालों को ये चोकिदार पसंद नहीं है मैं आपको यहाँ पस्चिम मंगाल का ही एक और उदान देता हूँ साथ यो रियल एस्टेट सेक्टर में काले धन को रोकने के लिए कुछ बिल्डरों की मनमानी रोकने के लिए केंदर सरकार ने रेड़ा कानून मनाया लेकिन पस्चिम मंगाल सरकार इस कानून को अपने राज में लागू करने से गबरा रही है अगर ये कानून लागू हो जाएगा तो अब जो नए फ्लैट नए घर बिल्डर बना रहा है वो उन्हें तय समय पर बना कर देने पड़ेंगे कोई की काम कच्चे पक्के में नहीं होगा इस कच्चे पक्के के खेल में जो लॉबी जुटी हुई है उसकी ममतादीजी की सरकार में क्या एहमियत है वो आप भी भली भाती जानते है पस्चिम बंगाल को जगाई मताई और सिंडिकेट राज से मुक्त करने में हम पूरी तरह बंगाल की जनता के साथ है आपका यही विश्वास है जो मुझे दिन राज दोड़ने के लिए प्रेरित करता है ताकत देता है इसी विश्वास को बनाए रखते हुए एक बार फिर से नए बज़र से मिलने वाले लाप के लिए मैं देश वास्चियों को बंगाल वास्चियों को दुर्गापूर वास्चियों को रने पुर्वक बढ़ाई देता हूँ इतनी भारी संग्या में आकर आपने जो आशिरवाद दिये उसके लिए भी आपका बहुत बहुत धन्यवाद बीजेपी का खिलाफ यहाँ पे एक सवाल उठा है अप लोग बहुत एवियम जो है अप लोग का कोई का इवियम का उपर जो भी यह सवाल उठा रहा है इसका मतलब है कि उसको समझ में आ गया पल्स इस प्रदेश की कि हम हारने वाले तो जो हारने वाले रहते हैं पहले से भूमी का बनाते है तब इसे भूमी का बनाना यदि किसी ने प्रशने उठाया तो चालू कर दी उन्होंने कि हमारी जमीन खिसक रही है तो हारने का कारण क्या होगा तो बोले ही है तो इसका मतलब है जिसने भी प्रशने उठाया है उ इस बारे में देखिए यह बर्णी बर्णाम करने कि इस बोड़े में यह बर्णाम करने के साजिश का हिस्सा है मन से होती है, आइडियोलाजी पैसे दे के नहीं होती कभी में, हम लोग यहां पर काम कर रहे हैं, तो मन से कर रहे हैं, और भारती जंता पार्टी में आइडियोलाजी के लिए काम करने वाले हजारों लोग हैं, जो अपना घर परिवार छोड़ कर काम कर रहे हैं, संगठन मंत हमारा ये तुन देश केली काम करता है जोंगी शिबिडे कोठीन त्रत्ताखात करलो बायुशेना निखोट टार्गेट बेछनिये मिलास टुठाउसन सिरीजेर बारोटी बिमान हमलाई अंग्षनाई नियांट्रन रेखार ओपाडे गुणिये दाई एकाधिक जोंगी खाती अपरेशन शेषे निजेर बार्षफबोने जातियो निरापत्त उपदेश्टा आजीक दोवाल ट्रतिरोखा मंत्री शाराष्ट मंत्री शाहो केंद्रे शिर्ष स्थानियों मंत्री देन्निये निरापत्ता निये जोरोरी वोईठके पाशेन प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी वोईठक शेशे भारोतेर बिदेश शोची बिज़ाय को खेल बालीन बालाकोटे जैशे शब्ठके पड़ो जोंगी प्रशिक खनशीबीर शंपूर न धंशे कोड़ेचे भारोत बायुषेना ग्रत्ता खाते बहु जोंगी नी हतो होयेचे इन अन इंटेलिजेंस लेड ओपरेशन इन अर्ली आज अव तोडे India struck the biggest training camp of the Jaisa Mohamad in Balakot In this operation, a very large number of Jaisa Mohamad terrorists, trainers, senior commanders and groups of jihadis who were being trained for fidayan action were eliminated This facility at Balakot was headed by Maulana Yusuf Azhar Alias Ustad Ghori, the brother-in-law of Masood Azhar, chief of the JEM बिरेश्षोची बलेन, गतो दुदाशों धोडे जोंगी शंक्रान तोयका थिक तोथो पाकिस्ताने हाते तुले दिलो तारा कोणो ब्याबस्थानाईनी ताई एई पदोखे जोडूरी होई पड़ छिलो The government of Pakistan had made a solemn commitment in January 2004 not to allow its soil or territory under its control to be used for terrorism against India We expect that Pakistan lives up to its public commitment and takes follow-up action to dismantle all JEM and other camps and hold the terrorists accountable for their actions जोंगी शिबेर धंशो कोड़ते भारोतेर एई प्रत्ताखात प्रतिरोधे जोन्नो शामरीक ओभिजान चले बोले जानिये छेन भारोतेर बिदेश शोचिप बिदेश मंत्रक जानिये छे जोईशे जोंगी घाटी गुली पड़ी चालोना कोट्तो जोंगी नेता यूसुफ आजार शमपरकेशे जैशेर प्रतिष्ठाता सदस्षो मसुद आजारे शालोग शुत्रे खबर ओभिजाने म्रत्त होएचे यूसु फेरो ब्यूरो रिपोर्ट शाधरा न्यूस